गुड इवनिंग, खुश रहो, स्वस्थ रहो, सभी को एक एक मोल आशीर्वाद। हाँ जी, गुड इवनिंग, क्या हाल है? बढ़िया। तो लास्ट क्लास में कहाँ तक हो गया था? होमवर्क क्या दिया था मैंने? एस वन वन से लेके थर्टी तक सारा हो गया। Very good evening, very good evening. बोलिए तो वन से लेके टेन तक किसी को कोई डाउट है क्या? वन टू टेन में किसी को कोई डाउट? सिक्स्थ में डाउट है। कितने क्वेश्चन कर चुके हैं ऐसे हैं? Question number six, SO four two minus से एसओ थ्री टू माइनस, कितने इलेक्ट्रॉन? टू इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि ये प्लस सिक्स में है, ये प्लस फोर में है, इसका ई नॉट दे रखा है। और एसओ थ्री टू माइनस से S two O three two minus, इसमें अगर हम चेक करें तो ये प्लस फोर और ये प्लस टू, इसमें भी कितने इलेक्ट्रॉन है? दो इलेक्ट्रॉन। अब बताओ इन दोनों को ऐड करेंगे तो वो ओवरऑल रिएक्शन आ जाएगी। ओवरऑल रिएक्शन मतलब सल्फेट आयन किसमें कन्वर्ट हो रहा है? Half of H two O three two minus, इसमें कितने electron? Four, N one plus E one plus N two E two equals to N four की वैल्यू, सॉरी एन थ्री की वैल्यू फोर, ये टू, ये टू, वैल्यूज पुट कर दो, आंसर आ जाएगा। कौन कह रहा है कि आंसर नहीं आ रहा भाई? सॉल्यूशन तक दे रखा है यार। फर्स्ट का के पार्ट अभी आगे बत-, बताऊँगा। सॉल्ट ब्रिज क्या होता है ये मैं आगे समझाऊँगा। तो क्वेश्चन नंबर वन का जो के पार्ट है, what is the function of the salt bridge, ये भी आगे आएगा, ठीक है। आई जे के, बेटा यहाँ पर साफ दिख रहा है कॉपर का ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो कॉपर की इलेक्ट्रॉन लूज करने की टेंडेंसी ज्यादा है, सिल्वर की गेन करने की टेंडेंसी ज्यादा है। कॉपर ऑक्सीडाइज हो रहा है मतलब copper is more reactive, copper oxidise हो रहा है, सिल्वर रिड्यूस हो रहा है, तो कॉपर जो है मोर रिएक्टिव है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिक्स्थ के बाद सेवंथ हो जाएगा, एट्थ हो जाएगा, लेना ही पड़ेगा बेटा, एंटीलॉग लेना ही पड़ेगा। कैलकुलेटर यूज करो, सब में फॉर्मूला लगेगा, E naught equals two point zero six upon N log K. Question number ninth, इन सब में एक ही तरह के क्वेश्चन हैं ये सब।
क्वेश्चन नंबर टेंथ का second part, question number tenth का second part, maximum work per mole of magnesium. Delta G क्या होता है? नॉन पीवी वर्क। तो मैक्सिमम वर्क निकालना है मतलब डेल्टा जी नॉट की वैल्यू निकालनी है आपको, डेल्टा जी नॉट की वैल्यू निकालनी पर मोल ऑफ मैग्नीशियम। अगर एक मोल मैग्नीशियम ऑक्सीडाइज होता है तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने होंगे? दो इलेक्ट्रॉन, तो यहाँ एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी? टू। यही क्वेश्चन नंबर टेन में अगर पर मोल ऑफ सिल्वर पूछा जाता तो एन की वैल्यू वन होती। समझ में आई बात? दिव्यांश बेटा पीछे ना हर एक शीट के पीछे जेईई मेंस जेईई एडवांस के क्वेश्चन दे रखे हैं, ठीक है। I think तुम्हें इतना पता होगा। कोर्स कंप्लीट होने आया है ट्वेल्थ में, अब जेईई देने की बात आई है बात, और अब तुम पूछ रहे हो कि क्या जेईई में एंटीलॉग और वैल्यूज दी जाती है। दो साल हो गए तुम्हें इतना नहीं पता चला। हर शीट के पीछे जेईई मेंस जेईई एडवांस के क्वेश्चन देखो वहां पर, कम से कम दस बार क्लास में मैं बोल चुका हूंगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व खुद करो बेटा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में तीन रिएक्शन सब यूज हो रही है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में तीन रिएक्शंस आप यूज कर रहे हो, तो मैंने आपसे पहले ही कहा था जब से अगर दो से ज्यादा रिएक्शंस अगर है तो फिर हमेशा डेल्टा जी से करोगे, मतलब N one E one plus N two E two plus N three E three. Question number thirteen, tin zero से प्लस टू, प्लस टू से प्लस फोर। चाहो तो एक काम कर सकते हो, पहले इन दोनों डेटा से ये अलग से निकाल लो, थोड़ा आसान हो जाएगा। इन दोनों डेटा से ये अलग से निकाल लो, इसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल निकाल लिया, कैसे आएगा? N one E one plus N two E two equals to N three E three. तो इस रिएक्शन का ई नॉट पता चल गया जिसमें चार इलेक्ट्रॉन है। इसमें टिन का ऑक्सीडेशन हो रहा है, क्रोमेट आयन का रिडक्शन होगा, क्रोमेट आयन का अगर रिडक्शन होगा तो क्रोमियम प्लस थ्री में जाएगा। अगर हम इस पर्टिकुलर रिएक्शन में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन काउंट करें तो प्लस सिक्स से प्लस थ्री, बट दो क्रोमियम है, सिक्स इलेक्ट्रॉन्स। कितने इलेक्ट्रॉन्स? सिक्स इलेक्ट्रॉन। इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है? फोर। तो इस वाली रिएक्शन को किससे मल्टीप्लाई करना होगा? थ्री से। इस वाली रिएक्शन को किससे मल्टीप्लाई करना होगा? टू से। हाँ, लेकिन अब यहां पर फायदा यह है कि इन दोनों को जब मैं ऐड कर रहा हूं, इन दोनों को ऐड कर रहा हूं तो इलेक्ट्रॉन यहां पर भी ट्वेल्व, यहां पर भी ट्वेल्व, तो यहां पर डायरेक्ट इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऐड कर सकते हो। यानी ये जो ई नॉट है और इसका ई नॉट, इसको वन लिख देता हूं, इसको टू लिख देता हूं, तो finally answer E one naught plus E two naught हो जाएगा, क्योंकि इन दोनों को जब हम ऐड कर रहे हैं अब तो ये एक सेल रिएक्शन आ गई। मैंने तीनों को एक साथ नहीं ऐड किया, इसको और अब इसी को ऐड किया। समझ में आई बात? हो जाएगा। दीपक बेटा, ऑक्सीजन ऐड करने के बाद भी इलेक्ट्रॉन इतने ही आएंगे जो तुम कर लो। ऑक्सीजन ऐड इसलिए करते हैं ताकि इलेक्ट्रॉन्स काउंट हो जाए, मैं उसके बगैर ही लिख देता हूं, तुम कर लो ऑक्सीजन ऐड बैलेंस करके, तब भी आंसर यही आएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, सबसे पहले इस रिएक्शन का डेल्टा जी नॉट निकालो। डेल्टा जी नॉट रिएक्शन क्या हो जाएगा? Minus N F E naught. E naught की वैल्यू दे रखी है two point seven three, E naught की वैल्यू दे रखी है टू पॉइंट सेवन थ्री। अब इस रिएक्शन में कितने इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व है? यहां एन की वैल्यू क्या लिखोगे? तो देखें तो एल्यूमिनियम जीरो से प्लस थ्री में जा रहा है, तो एक एल्यूमिनियम के साथ तीन इलेक्ट्रॉन, तो चार एल्यूमिनियम के साथ ट्वेल्व इलेक्ट्रॉन्स, यानी इस रिएक्शन में एन की वैल्यू कितनी हो गई? ट्वेल्व, एन इक्वल्स टू ट्वेल्व। अब delta G reaction equals to क्या होगा? Delta G formation of product minus delta G formation of reactant.
प्रोडक्ट और रिएक्टेंट का डेल्टा जी फॉर्मेशन का डेटा प्रोडक्ट का निकालना है, रिएक्टेंट में दे रखा है। ऑक्सीजन का delta G formation zero, aluminium solid का delta G formation zero, OH ion का डेल्टा जी फॉर्मेशन दे रखा है, H2O का डेल्टा जी फॉर्मेशन दे रखा है। वैल्यूज पुट कर दो, यहां से प्रोडक्ट का डेल्टा जी फॉर्मेशन आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, प्लेटिनम कब कब लगाना है? अमित ने पूछा प्लेटिनम कब कब यूज करना है। बेटा जब तुम्हारी शादी हो ना तब बहुत महंगा आता है, शादी के वक्त यूज करना, ठीक है। देना पड़ेगा बेटा, देना। हाँ, अमित सोच रहा हाँ सर कितना मिलेगा मेरे को बताओ। चलो जी चलो, छोड़ो, अभी गलत डायरेक्शन में चले जाएंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में मैंने बताया था metal metal ion half cell, उसमें मेटल का या तो रिडक्शन ऑक्सीडेशन होता है, metal metal ion half cell में इनर्ट इलेक्ट्रोड यूज नहीं होता है, तो कब होता है? रिडॉक्स इलेक्ट्रोड या फिर गैसियस इलेक्ट्रोड। अब कैसे पता चलेगा रिडॉक्स इलेक्ट्रोड किसमें है, गैसियस इलेक्ट्रोड किसमें है? तो रिडॉक्स इलेक्ट्रोड में क्या बताया था, दोनों ही आयंस होते हैं, एफ ई प्लस टू से प्लस थ्री या प्लस थ्री से प्लस टू। किसी ने लिखा है सर आज जहर लग रहे हो। <laughs> सही डायलॉग बाजी चलती है। हम्म, कोई पूछ रहा सर आपने क्या दिया और किसको दिया?
ब्रेकअप करवा के छोड़ोगे तुम लोग, हैं? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में मैं आपको बता दूँ, क्वेश्चन नंबर इसमें आप देखो बी पार्ट में हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड यूज हो रहा है, H2 से H plus, तो इसमें प्लेटिनम यूज होगा। और सी पार्ट में Fe plus two से प्लस थ्री, क्रोमेट आयन से क्रोमियम प्लस थ्री, तो वहाँ पर भी प्लेटिनम यूज होगा। जहाँ दोनों आयन्स हैं वहाँ प्लेटिनम यूज होगा। नेक्स्ट, शुभांकर कह रहा आपने रोल्स रॉयस दी होगी और बीएमडब्ल्यू ली होगी। With due respect I have one question, इसके बाद होगी कि अभी और टाइम, क्या लिखा है इस, I have question solution, इसके सॉल्यूशन चैप्टर इसके बाद होगा। ELECTROCHEMISTRY के बाद नेक्स्ट चैप्टर जो होगा वो लिक्विड सॉल्यूशन है, ठीक है। और डाउट्स बोलिए जल्दी जल्दी। यार 21 बड़ा आसान है, 21 नहीं बता रहा हिंदराज जी। इस तरह के क्वेश्चंस अमन मैंने समझाए थे, मैंने समझाया था आप लोगों को कौन किसको ऑक्सीडाइज या रिड्यूस कर सकता है। तो क्वेश्चन नंबर 18 में कहा जा रहा है क्या एच टू एस ओ फोर का solution capable of oxidising silver metal in the presence of Ag plus ion, मतलब क्या सिल्वर को वो ऑक्सीडाइज कर सकता है या नहीं कर सकता। तो सिल्वर का ऑक्सीडेशन होगा तो हाइड्रोजन का क्या हो जाएगा, रिडक्शन। यहाँ पर अब इसका ई नॉट निकाल लो, सब अपनी स्टैंडर्ड स्टेट में, मतलब सबकी कंसंट्रेशन वन वन बार है, सॉरी वन एम वन एम है। अगर इसका ई नॉट पॉजिटिव है तो ये रिएक्शन होगी, नेगेटिव है तो नहीं होगी। तो ई नॉट हाइड्रोजन का रिडक्शन पोटेंशियल जीरो, सिल्वर का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल का डेटा दे रखा है माइनस में है, तो ये तो हो गया जीरो, ये माइनस पॉइंट एट, आंसर माइनस में है, मतलब ये रिएक्शन नहीं होगी, यानी H plus ion silver को ऑक्सीडाइज नहीं कर सकते।
ठीक है, और बोलिए। क्वेश्चन नंबर 23 में जो सॉल्यूशन है उसकी कंसंट्रेशन 0.1 एम है, लेकिन उसमें से 20% सॉल्ट ही आयोनाइज हो रहा है, तो Zn plus two की कंसंट्रेशन कितनी हो जाएगी? 0.1 का 20%, 0.1 का 20%, ये Zn plus two की कंसंट्रेशन हो गई। नेक्स्ट इक्वेशन लगा दो, आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 24 में कॉपर सल्फेट, कॉपर हाइड्रोक्साइड का केएसपी दे रखा है। कॉपर हाइड्रोक्साइड का केएसपी यानी फोर एस क्यूब, नहीं, कॉपर हाइड्रोक्साइड पीएच दे रखी है, पीएच कितनी है? 14, पीएच 14 तो पीओएच जीरो, पीओएच जीरो यानी OH आयन कंसंट्रेशन कितनी हो गई? 1, OH आयन कंसंट्रेशन 1। अब मान लेते हैं इस सॉल्ट की सॉल्युबिलिटी है एस प्लस टू एस, तो यहां से सॉल्ट की सॉल्युबिलिटी मतलब कॉपर प्लस टू आयन कंसंट्रेशन पता चल जाएगी। टू एस को नेग्लेक्ट कर दिया, केएसपी दे रखा है टेन की पावर माइनस नाइनटीन, तो यहां से कॉपर प्लस टू आयंस की कंसंट्रेशन पता चल गई। अब नेक्स्ट इक्वेशन लगा दो, बिल्कुल सही केनी। दीपक पूजा, हमें कैसे पता चल, चलेगा रिप्रेजेंटेशन ऑफ रिएक्शन लिखते टाइम कौन सा मेटल कहां यूज करना है? बेटा सिल्वर का ऑक्सीडेशन बोला है तो इसका मतलब सिल्वर जीरो से प्लस वन में जा रहा होगा, तो ये ऑक्सीडेशन होगा या नहीं होगा तो तुम्हें सिल्वर के तो ऑक्सीडेशन की रिएक्शन लिखनी होगी। अगर इसके ऑक्सीडेशन की रिएक्शन लिख रहे हो तो किसी और के रिडक्शन की रिएक्शन लिखनी पड़ेगी। समझ में आई बात दीपक? क्वेश्चन नंबर 27 का D part. Question number 27 में अगर हम नर्न्स्ट इक्वेशन का एक्सप्रेशन देखें तो नर्न्स्ट इक्वेशन के एक्सप्रेशन में आप देखोगे कि जो He plus ion है वो लॉग वन अपॉन है और लॉग के पहले माइनस साइन है। मैथमेटिकली उसको चेक करो, क्वेश्चन नंबर 27 की मैं बात कर रहा हूं। E naught minus point zero six by two log Z N two plus concentration upon A G plus ion concentration का स्क्वायर। अगर के आई डालने से क्या होगा? के आई डालने से ए जी आई का प्रेसिपिटेट बनेगा तो कैथोड पर ए जी प्लस आयन कंसंट्रेशन कम होगी। अगर ए जी प्लस आयन कंसंट्रेशन कम होगी तो ये वाली वैल्यू बढ़ेगी, लेकिन माइनस साइन है तो नेगेटिव वैल्यू बढ़ेगी, तो पॉजिटिव वैल्यू कम हो जाएगी, यानी ई सेल की वैल्यू कम होगी। समझ में आ गई बात? मैथमेटिकली चेक करो कि क्या होगा। के आई डालने से एजी प्लस आयन की कंसंट्रेशन कम होगी। अब आपको ये देखना है कि एजी प्लस आयन की कंसंट्रेशन डालने से ई सेल पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। इसको हमेशा थोड़ा सा मैं ऐसे बताऊं, वैसे हर जगह इतना फिट नहीं बैठता, बट ज्यादातर जगह पर आप ये मान सकते हो ये वाली टर्म, क्योंकि माइनस साइन है तो एनोड पर कैटायन की कंसंट्रेशन ऊपर वाली वैल्यूज जितनी कम होगी उतना अच्छा है, और नीचे वाली वैल्यूज जितनी ज्यादा होगी ई सेल उतना ही ज्यादा होगा। इसको ऐसे याद कर सकते हो, न्यूमरेटर, यहां जो न्यूमरेटर में है मतलब एनोड पर कैटायंस की कंसंट्रेशन, ऐसे बोल सकते हो, न्यूमरेटर में जो आयंस हैं उनकी कंसंट्रेशन कम होनी चाहिए और डिनोमिनेटर में जो आयंस हैं उनकी कंसंट्रेशन ज्यादा होनी चाहिए, तो ई सेल की वैल्यू ज्यादा होगी। ये कम ये ज्यादा, तो ये नेगेटिव वैल्यू कम हो जाएगी। Question number three zero, last time मैंने कंसंट्रेशन सेल्स बताए थे। कंसंट्रेशन सेल में मैंने कहा था दोनों तरफ एक ही हाफ सेल होता है, बट उनकी कंसंट्रेशन अलग-अलग होती है। तो यहां पर भी क्वेश्चन नंबर थर्टी में क्या कहा जा रहा है कि हमारे पास दो वीक एसिड है, एक है एच ए और एक है एच बी, एक है एच ए और एक है एच बी। बट क्वेश्चन में यह नहीं दे रखा कि एच ए को एनोड पर रखा है या एच बी को एनोड पर रखा है, ये क्वेश्चन में नहीं दे रखा है। अब आपको क्या करना है, किसी एक को एनोड पर मानो, किसी एक को कैथोड पर मानो। इस तरह से हमने क्या बना लिए, दो हाफ सेल। लाइन को ढंग से पढ़ो, और दोनों एसिड की कंसंट्रेशन सेम है, इक्वी नॉर्मल, जैसे इक्वी मोलर मोलरिटी सेम हो तो इक्वी मोलर, नॉर्मलिटी सेम हो तो equi normal solution of two weak acid are each placed in contact with equal pressure of hydrogen electrode, मतलब दो हाफ, हाइड्रोजन हाफ सेल बनाए गए।
Find the EMF of the cell constructed by interconnecting them. अब जैसा अभी थोड़ी देर पहले मैंने बोला था, जस्ट अभी बोला है, यहां पर न्यूमरेटर वाली टर्म कम होनी चाहिए। यहां किसकी कंसंट्रेशन आती पता आपको? एनोड की। ये किसकी आती? कैथोड की। तो एनोड पर H plus ion concentration कम होनी चाहिए। तो एनोड पर किसको रखा जाए जो ज्यादा वीक है? एच ए एच बी में से ज्यादा वीक कौन है? एच बी, उसको एनोड पर रखो, और जो ज्यादा एसिडिक है उसको कैथोड पर रखो। अब यहां पर रिएक्शन क्या लिखोगे? H two converting into twice H plus plus two electron. ये किस पर कंसंट्रेशन है? एनोड पर। कैथोड पर twice H plus H two plus two electron. Overall cell reaction E naught cell minus point zero six ही लिख देता हूं, टू एनोड पर H plus ion concentration का स्क्वायर, कैथोड पर H plus ion concentration का स्क्वायर। सिंस इन दोनों का स्क्वायर है तो ये वाली टर्म इससे कैंसिल आउट हो जाएगी। ई not cell वैसे ही जीरो है, एनोड पर कंसंट्रेशन कम, कैथोड पर ज्यादा, तो ई सेल जो है वो पॉजिटिव होगा। अब H plus ion concentration यहां कैसे निकालनी है? तो वीक एसिड है तो यहां पर ठीक है, वो X को नेग्लेक्ट कर दो, under root K A into C, तो minus point zero six log, एक काम करते हैं इस टू को नहीं हटाते क्योंकि यहां पर अंडर रूट आएगा, तो वो K A into C, K A one और के ए टू इंटू सी। अब कौन सा के ए किसका वो आपको देखना है। समझ में आ गई बात? यहां H plus कम चाहिए, यहां H plus ज्यादा चाहिए, ये ध्यान रखना। एनोड पर कम, कैथोड पर ज्यादा, तो उस सेल का सेल पोटेंशियल पॉजिटिव होगा। और देखो एक और चीज, अगर वाई दी कभी गलत भी कर दिया ना तो कुछ नहीं होगा, अगर आपने उल्टा कर दिया ना तो आपका मैग्नीट्यूड तो वही आएगा, बस साइन प्लस की जगह माइनस आ जाएगा, साइन प्लस की जगह माइनस आ जाएगा। विशाल बेटा नर्न्स्ट इक्वेशन का एक्सप्रेशन लिखो। कुल मिला के ई सेल पॉजिटिव आना चाहिए, ई सेल पॉजिटिव आना चाहिए। इसमें एनोड पर मैं बोल रहा हूं कंसंट्रेशन कम, कैथोड पर ज्यादा, ये तब तक वैलिड है जब तक हाइड्रोजन हाफ सेल है। किसी और हाफ सेल के केस में अगर कुछ डाउट है तो नर्न्स्ट इक्वेशन का एक्सप्रेशन लिखो और ये देखो कि किससे ई सेल पॉजिटिव आ रहा है, जिससे ई सेल पॉजिटिव आ रहा है उससे डिसाइड कर लो। डन।
डन। अमन क्या पूछ, के प्लस से सेल पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा और बाकी के आयंस रिएक्शन क्यों नहीं करते? मैंने पूरा सेंटेंस नहीं समझ में आया, लेकिन इतना कह सकता हूं कि Na plus, K plus, Cl minus, ये ज्यादातर आयंस ये किसी के साथ रिएक्ट नहीं करते बेटा। चलिए आगे बढ़ते हैं। लास्ट टाइम मैं आपको कौन सा हाफ सेल बता रहा था, याद है आप लोगों को? Metal metal sparingly soluble salt. Last time हम ये डिस्कस कर रहे थे और उसमें मैंने आपको ये बता दिया था कि तीन चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक तो अगर उसका ऑक्सीडेशन हो रहा है तो ऑक्सीडेशन की रिएक्शन क्या होगी, रिडक्शन हो रहा है तो रिडक्शन की रिएक्शन क्या होगी, सेल रिएक्शन लिखना इंपॉर्टेंट है। सेकंड, उस सेल को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, और थर्ड, उसका ई नोट को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है। ये मैंने आप लोगों को लास्ट टाइम समझाया था। उसमें से अब मैं केवल ऑक्सीडेशन वाली रिएक्शन लिख रहा हूं। अगर ऑक्सीडेशन हो रहा है तो हमने देखा था सिल्वर जो है Ag plus में जा रहा था, जैसे ये Ag plus ion solution में डिसॉल्व होता है AgCl का प्रेसिपिटेट बन जाता है और ये प्रेसिपिटेट उसी कोटिंग पर डिपॉजिट हो जाता है। तो ओवरऑल सेल रिएक्शन की अगर हम बात करें तो ओवरऑल रिएक्शन जो यहां पर होती है, Ag solid लिख दूं यहां पर, ये सॉलिड है, ये aqueous ion AgCl solid precipitate बन जाता है और एक इलेक्ट्रॉन। और इसके ई नोट को मैंने लास्ट टाइम आपको बताया था, इसके ई नोट को आप ऐसे लिख सकते हो AgCl minus AgCl। दो तरीके बताए थे, दोनों पता होना चाहिए। Cl ion की पोजीशन इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, Cl ion को आप कहां लिखते हो, क्योंकि Cl ion का ना कोई रिडक्शन हो रहा है ना ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो Cl ion को आप चाहो जैसे लिख सकते हो, इधर लिखो या इधर लिखो। इंपॉर्टेंट पार्ट है कि कौन सिल्वर और AgCl में से कौन पहले लिखा जा रहा है कौन बाद में। तो ये ऑक्सीडेशन पोटेंशियल हो गया इसका। और इवन याद करो मैंने एक क्वेश्चन भी करवाया था, अगर मुझे ये वाला ई नोट पता है और इसका केएसपी पता है तो हम ये ई नोट भी निकाल सकते हैं। क्वेश्चन कर लिया था हमने ऐसा ही, डेल्टा जी से अगर delta G one plus delta G two equals to delta G three, तो यहां से अगर मुझे इस रिएक्शन का ई नोट पता है, इसका केएसपी पता है, तो ये भी निकाल सकते हैं हम। अब ये तो बात हो गई कि हाँ रिएक्शन लिखना हमें आता है, इसके रिएक्शन लिखना, ई नोट, सेल को कैसे रिप्रेजेंट करना है वो भी हमें पता चल गया।
नाउ अब इस पर क्वेश्चंस क्या बनेंगे वो मैं बता रहा हूं आपको। तो क्वेश्चंस पर मैं आ रहा हूं यहां पर। तो या लेट से आपको एक सेल दे दिया जाए, Ag, AgCl, Cl minus, let से इसकी कंसंट्रेशन है point one M, Ag plus Ag। ये एक सेल हमें गिवन है और कहा जाता है कि यार इस सेल का, या चलो अभी थोड़ा और अलग रखता हूं, इधर Ag नहीं लेता, इधर कॉपर ले लेता हूं। इस सेल का हमें सेल पोटेंशियल फाइंड आउट करना है। यहां ऑक्सीडेशन हो रहा है, यहां रिडक्शन हो रहा है, हमें इस सेल का सेल पोटेंशियल फाइंड आउट करना है। बट क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे ये डेटा पर डिपेंड करेगा कि हमें क्या डेटा दे रखा है क्वेश्चन में, क्या क्या वैल्यूज दे रखी है। दो तरह के क्वेश्चंस यहां पर बनेंगे, दो तरह के क्वेश्चंस यहां पर बनेंगे, वो मैं आपको बता रहा हूं। Case one, if E naught Ag Cl minus AgCl is given. देखिए इससे रिलेटेड जो भी पैरामीटर चाहिए वो क्वेश्चन में दे रखा है। दो केसेस में किसके बेसिस पर बना रहा हूं, इसके बेसिस पर। ऑब्वियसली बात है इसका भी ई नोट चाहिए, इसका भी ई नोट चाहिए ताकि हम नर्न्स्ट इक्वेशन लगा सकें। तो बट इसके ई नोट को मैं हाईलाइट नहीं कर रहा हूं, वो अंडरस्टूड है, तो इसलिए मैंने केवल इसके ई नोट को हाईलाइट किया कि इस रिएक्शन का ई नोट हमें दे रखा है। मैंने आपको पहले भी कहा था दो तरीके हैं, या तो हम इसके ऑक्सीडेशन की रिएक्शन, इसके रिडक्शन की रिएक्शन दोनों को ऐड करके भी नर्न्स्ट इक्वेशन लगा सकते हैं, या ऐसे भी कर सकते हैं कि इसकी रिएक्शन लिख के पहले इस पर नर्न्स्ट इक्वेशन लगा दें, इसकी रिएक्शन लिख के इस पर नर्न्स्ट इक्वेशन लगा के फिर E oxidation plus E reduction भी कर सकते हैं, राइट। ये आप लोगों को ऑलरेडी पता है, क्योंकि अभी मुझे इस पार्ट पर फोकस करना है इसीलिए ये वाली रिएक्शन मैं नहीं लिख रहा हूं, मुझे केवल इस पार्ट पर फोकस करना है, इसीलिए मैं ये वाली रिएक्शन यहां नहीं लिख रहा हूं। तो कुल मिला के आपको ये ई नोट पता है, लेकिन वही नर्न्स्ट इक्वेशन लगानी पड़ेगी और नर्न्स्ट इक्वेशन लगाने के लिए आपको रिएक्शन लिखनी पड़ेगी। तो एनोड पर क्या रिएक्शन होगी वो आप यहां देख रहे हो, ये एनोड की रिएक्शन है, राइट। इस पर आपको नर्न्स्ट इक्वेशन लगानी पड़ेगी और ई नोट से क्या पता चल जाएगा, ई ऑक्सीडेशन, ई ऑक्सीडेशन पता चल जाएगा। मैं इसके साथ अभी क्लब नहीं कर रहा हूं, समझना मेरी बात को। तो अगर मैं इस पर नर्न्स्ट इक्वेशन लगाता हूं तो E A G A G E A G C L, A G C L equals to E naught C L minus A G C L minus point zero six ले लेता हूं मैं। एन की वैल्यू वैसे तो वन है, बट अभी मैंने यहां पर एन ही लिख दिया। लॉग, ये सॉलिड अपीयर नहीं होगा, ये सॉलिड अपीयर नहीं होगा, तो केवल कौन अपीयर होगा, सी एल माइनस। तो one upon C L ion concentration. कुछ नहीं करना है, क्वेश्चन में सी एल आयन की कंसंट्रेशन दे रखी पॉइंट वन, ये ई नॉट दे रखा है, पुट कर दो, ई ऑक्सीडेशन आ जाएगा। इसको आप क्या बोल सकते हो, ये एक तरह से कौन सा पोटेंशियल है, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। इसी तरह से नर्स्ट इक्वेशन किस पर लगा सकते हो, कॉपर की रिएक्शन लिखो, कॉपर का रिडक्शन हो रहा है उस पर नर्स्ट इक्वेशन लगाओ, यहां से ई ऑक्सीडेशन, यहां से ई रिडक्शन, दोनों को ऐड कर दो, सेल पोटेंशियल आ जाएगा, सेल पोटेंशियल आ जाएगा। हाँ या ना? लेकिन और क्या हो सकता है यहां पर, हो सकता है आपको ये ई नोट नहीं दे रखा हो, ये जो ई नोट यहां पर लिखा ना, हो सकता है ये ई नोट नहीं दे रखा हो। अब सोचो अगर ये ई नोट नहीं दे रखा है तो क्या दे रखा होगा, क्योंकि क्वेश्चन तो सॉल्व करना ही है। तो क्या लगता है और क्या इंफॉर्मेशन गिवन होगी? कुछ दिख रहा है आप लोगों को? बिल्कुल सही कहा अमन, कौशल, विशाल। अगर आपको ये ई नॉट नहीं गिवन होगा ना, तो उसकी जगह क्वेश्चन में ये दोनों डेटा गिवन होंगे। ये किसका ई नॉट है, एजी से एजी प्लस, एजी से एजी प्लस। अगर ये ई नॉट नहीं गिवन होगा तो ये दोनों डेटा दे रखे होंगे, यानी केस टू में यहां लिख रहा हूं, case two, if E naught Ag Ag plus and Ksp of AgCl are given. क्या अभी भी कर सकते हो क्या? यस, बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन अब नंबर ऑफ स्टेप्स बढ़ गई। अब क्या करना पड़ेगा, पहले इन दोनों से ये ई नॉट फाइंड आउट करना पड़ेगा। जैसे ही ये ई नॉट पता चला, क्वेश्चन केस टू से केस वन में आ जाएगा, और फिर जैसा पहले कर रहे थे वैसे ही करना होगा आपको। तो यहां पर पहले चलिए इस इन दोनों से इस ई नॉट को फाइंड आउट करते हैं। यहां से ये चीज थोड़ी हटा रहा हूं मैं, समझ गए मेरी बात को। Delta G one, delta G two और डेल्टा जी थ्री। तो delta G three equals to delta G one plus delta G two.
Delta G one equals to minus सब आर ई नॉट का डेटा दे रखा है, तो इसमें एक इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व है, minus N E N F E, इसको ये E naught A G A G plus, delta G two की value minus R T L N one upon K S P, delta G three की वैल्यू माइनस, इसमें भी एक ही इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व है, यहाँ एक है तो यहाँ पर भी एक ही है, तो इस एन की वैल्यू भी one, F E naught A G C L minus A G C L, जो हमें चाहिए। इसको रीअरेंज कर लो, इसको रीअरेंज अब हम कर सकते हैं, तो यहां पर E naught equals to A G C L minus A G C L equals to E naught A G A G plus, और ये यहां पर पॉइंट जीरो सिक्स लिख सकता हूं R T upon N F, तो ये यहां आ जाएगा minus point zero six upon N log, थोड़ा नीचे लिख देता हूं इसको, शायद हो सकता ना दिख रहा हो, E naught A G A G plus minus point zero six upon N log, ये वैल्यू अगर हम यहां पर देखें तो वन अपॉन के एस पी, तो इसको एक काम करता हूं प्लस करके यहां क्या लिख देता हूं, के एस पी लिख देता हूं, प्लस कर दिया और के एस पी लिख दिया। देखो ये कोई याद नहीं करना है, बट अब आपके पास ये दोनों डेटा है, ये वाली वैल्यू गिवन है, के एस पी गिवन है, ये दोनों वैल्यूज पुट कर दो, उससे ये वाला ई नॉट आ जाएगा। और जैसे ही ये ई नॉट पता चला, क्वेश्चन केस टू से केस वन में चला जाएगा और फिर आप उसे सॉल्व कर सकते हो। तो थोड़ा लेंदी जरूर हो गया लेकिन किया जा सकता है, लेंदी जरूर हो गया बट किया जा सकता है, हाँ या ना। तो अगर आपको ये ई नॉट और के एस पी दे रखा है तो पहला काम आपको ये ई not find out करना होगा, ये वाला ई नॉट आपको फाइंड आउट करना होगा। और जैसे ही ये ई नॉट पता चला, I think फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है। अरे सही किया बेटा, ये माइनस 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 सब प्लस हो गए, प्लस हो गए, लेकिन वन अपॉन के एस पी को वापस ऊपर ले गया तो फिर से यहां नहीं, गलत किया, सॉरी, माइनस होगा, माइनस।
माइनस होगा, ठीक है। समझ में आ रहा है क्या करना है? क्वेश्चन केस वन पर भी हो सकता है, क्वेश्चन केस टू पर भी हो सकता है। ऑब्वियसली केस टू वाला थोड़ा लेंदी हो गया क्योंकि पहले इतना करो फिर उसके बाद ये स्टेप और करो तो उसमें टाइम लगेगा। लेकिन अब यहां पर मैं एक शॉर्टकट बता रहा हूं, वो शॉर्टकट कब यूज होगा? अगर क्वेश्चन केस टू पर है तो। केस टू पर क्वेश्चन आता तो उसका एक शॉर्टकट तरीका बता रहा हूं क्योंकि ये थोड़ा लेंदी हो गया है। देखो इतना भी लेंदी नहीं कि हम नहीं कर सकते, इससे बहुत ज्यादा लेंदी लेंदी क्वेश्चन करते हैं, लेकिन एक शॉर्टकट पॉसिबल है। तो केस टू पर अगर क्वेश्चन आता तो वो मैं उस पर शॉर्टकट लगा सकते हो, केस वन पर नहीं लगेगा, ध्यान रखना। केस वन पर नहीं लगेगा वो शॉर्टकट केस टू पर लगेगा। और मैं आपको बताऊं शॉर्टकट इतना टेम्पटिंग होता है कि केस वन हो या केस टू, हम सब पे ही शॉर्टकट लगा देते हैं, देखते ही नहीं कौन सा केस, हमें लगता है बस शॉर्टकट लगा दो। वो केस वन पर नहीं लगेगा। अब शॉर्टकट क्या है वो मैं यहां पर आपको बता रहा हूं, उसके लिए पहले एक छोटी सी चीज देखते हैं। यहां पर अब करोगे क्या, अगर क्वेश्चन केस टू का आता है तो ये वैल्यू निकालेंगे, ये ई नॉट, और इस ई नॉट से क्या निकालोगे, ये ई ऑक्सीडेशन, क्योंकि किसी भी सेल का सेल पोटेंशियल निकालना है तो E oxidation plus E reduction चाहिए। यहां ई नॉट नहीं लगाया, ध्यान रखना मैंने, जो भी कंसंट्रेशन है उस कंसंट्रेशन का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, तो ई ऑक्सीडेशन ई रिडक्शन। तो अब हम क्या करेंगे, लेट से ये इक्वेशन नंबर वन, ये इक्वेशन नंबर टू, तो इक्वेशन नंबर टू से मैं ये वैल्यू इक्वेशन नंबर वन में पुट कर रहा हूं। तो जब इक्वेशन नंबर वन में मैं ये वैल्यू पुट करूंगा तो क्या आंसर आएगा, E A G C L minus A G C L equals to E naught A G A G plus, ये पूरी वैल्यू यहां पुट कर रहा हूं। तो ये जो minus point zero six upon N, ये वाली टर्म दोनों में कॉमन है, बट इसमें के एस पी है और उसमें सी एल माइनस है, तो K S P upon C L minus आ जाएगा, K S P upon C L minus आ जाएगा। ये वैल्यू यहां से मैंने यहां पुट कर दी, इक्वेशन टू से इक्वेशन वन में ये वैल्यू पुट कर दी। किसकी वैल्यू पुट की है, ये, ये वाली, थोड़ा और अलग कलर से हाईलाइट कर देता हूं, ये वाली ग्रीन वाली वैल्यू और ये वैल्यू।
और इससे हमें क्या पता चल गया? ई ऑक्सीडेशन, ई ऑक्सीडेशन और फिर ई रिडक्शन निकाल के ऐड कर दो। दो हम अलग-अलग नहीं करेंगे एक्चुअल इक्वेशन में, ऐसा नहीं कि ई ऑक्सीडेशन अलग से निकालेंगे, ई रिडक्शन अलग से निकालेंगे, हम डायरेक्ट सेल रिएक्शन लिख के ही नर्न्स्ट इक्वेशन लगाएँगे, बट समझाने के लिए अभी ऐसा करना जरूरी है। अब ये जो आंसर है ये आपके पास कैसा आया सोचो, ये राइट now answer कैसा है? Delta G one plus delta G two equals to delta G three करने पर आया। इतनी मेहनत करी, पहले delta G one plus delta G two delta G three, फिर उससे जो ये ई नोट निकल के आया उसको हमने इक्वेशन नंबर वन में पुट किया, यानी वही नर्न्स्ट इक्वेशन लगाई। अब यही आंसर हम एक स्टेप में निकाल सकते हैं। कैसे? शॉर्टकट बता रहा हूं, शॉर्टकट मेथड वो क्या है, यहां पर हम क्या करते हैं, जो सेल हमें दे रखा ना, ये जो सेल आपको दे रखा है इस सेल को ही बदल दो। कैसे बदल दो वो मैं आपको बता रहा हूं। तो जो मेटल स्पेरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट जो सेल दे रखा है, यहां कौन सा मेटल इन्वॉल्व है? सिल्वर। अब आप ये मानो कि यहां पर केवल सिल्वर का ही ऑक्सीडेशन हो रहा है, यानी इसको metal metal ion half cell में कन्वर्ट कर दो, metal metal ion half cell में कन्वर्ट कर दो। कैथोड की साइड में तो रिडक्शन, एनोड की साइड में तो ऑक्सीडेशन। इधर जो भी है वो लिख दो वापस, कॉपर था तो कॉपर लिख दिया मैंने, यानी ये हो गई हमारी स्टेप वन। इसे मैं बोलता हूं स्टेप वन, नंबरिंग कर रहा हूं ताकि याद रहे आपको। अब अगर मुझे इस सेल का सेल पोटेंशियल निकालना है तो क्या पता होना चाहिए, इसका ई नोट पता होना चाहिए, वो क्वेश्चन में दे रखा है, क्योंकि हम इसकी बात करें तो ये ई नोट तो क्वेश्चन में दे रखा है। और क्या चाहिए इसके ई नोट के अलावा एजी प्लस आयन कंसंट्रेशन, तो वो एजी प्लस आयन कंसंट्रेशन कैसे पता चलेगी, क्वेश्चन में केएसपी भी दे रखा है और सीएल आयन कंसंट्रेशन भी दे रखी है, तो KSP upon CL ion concentration से आप इसका ई नोट एजी प्लस की कंसंट्रेशन निकाल सकते हो। ये हो गई हमारी स्टेप टू। और अब हमें इस एजी प्लस की कंसंट्रेशन भी पता है, हमें इसका ई नॉट भी पता है। अब आप इसका ई सेल निकाल सकते हो। ई सेल देखते हैं क्या वही आंसर आता है। तो अब सोचो केवल सिल्वर वाली रिएक्शन, आधी रिएक्शन ही लिख रहा हूं मैंने, कहीं पर भी कॉपर वाली रिएक्शन नहीं लिखी है, वो जब जरूरत वो भी हम लिख लेंगे। बट अगर अब मैं आपसे कहूं कि इसी सेल का सेल पोटेंशियल निकालना है तो सिल्वर का क्या हो रहा है, oxidation, silver Ag converting into Ag plus, E oxidation equals to E naught oxidation Minus point zero six upon N, N की वैल्यू कितनी, one. Ag plus ion concentration, Ag plus ion concentration, और ये एजी प्लस आयन कंसंट्रेशन हमने कैसे निकाली, KSP upon Cl ion concentration से। अब आप कंपेयर करके देखो, ये इन ऑक्सीडेशन और ये E oxidation right hand side दोनों की सेम है, दोनों की right hand side exactly same है। ये वैल्यू, ये वैल्यू, ये भी ई ऑक्सीडेशन, ये भी ई ऑक्सीडेशन। कुछ समझ में आ रही मेरी बात? लेकिन यहाँ पर ये ई ऑक्सीडेशन कैसे निकला आपको पता है, पहले delta G one plus delta G two equals to delta G three करो, फिर उसके बाद उस पर नर्न्स्ट इक्वेशन लगाओ। यहाँ delta G one plus delta G two equals to delta G three करना ही नहीं पड़ा यार, एक ही बार नर्न्स्ट इक्वेशन लगाई, आंसर आ गया। नर्न्स्ट इक्वेशन लगाते ही आंसर आ गया, यानी वो delta G one plus delta G two वाली स्टेप गायब हो गई। क्यों ऐसा कर सकते हैं? क्योंकि आंसर दोनों से वही आ रहा है, बात खत्म। मैथमेटिकली सेम रिजल्ट आ रहा तो कर दो, लॉजिक कुछ नहीं है। आपने तो सेल ही बदल दिया, यहाँ पर सेल अलग है, यहाँ ये वाला सेल अलग है, ये वाला सेल अलग है, लेकिन सेल बदलने के बाद भी आंसर वही आ रहा है, तो बस कर दो। इसीलिए पहले मैंने आपको ये वाला तरीका बताया कि देखो ई ऑक्सीडेशन की वैल्यू ये आ रही है, यहाँ से भी ई ऑक्सीडेशन की सेम वैल्यू आ रही है, इसका मतलब आप ऐसे भी कर सकते हो। यानी ये शॉर्टकट मेथड में आपको सेल को चेंज करना है। ये सेल स्टेप वन, स्टेप टू और स्टेप थ्री क्या है, इसी सेल का सेल पोटेंशियल निकाल दो, वही आपका फाइनल आंसर होगा। यानी इस सेल का सेल पोटेंशियल और इस सेल का सेल पोटेंशियल सेम होगा, कोई डिफरेंस नहीं होगा दोनों के आंसर में। यानी ई सेल पर क्वेश्चन आता है तो इस सेल को बदल दो, शॉर्टकट लगा दो, लेकिन ध्यान रखना उसके लिए केएसपी पता होना चाहिए, ई नॉट का डेटा पता होना चाहिए, मतलब क्वेश्चन किस केस का होना चाहिए, केस टू। अगर केस वन का हुआ तो नहीं कर पाओगे। और सोचो आपने तो सेल ही बदल दिया, सेल रिएक्शन भी बदल दी, इस शॉर्टकट मेथड में सेल रिएक्शन आपने बदल दी। ये एक्चुअल सेल रिएक्शन नहीं है, ये एक्चुअल सेल नहीं है, लेकिन दोनों का ई सेल सेम आ रहा है, इसीलिए हम इस तरीके से कर रहे हैं। गौतम पूछा कि इस तरीके को कैसे शॉर्ट केस वन में लगा देते हैं, वो देखते ही नहीं बेटा कौन सा डेटा दे रखा है। अभी मैं बताऊँगा, चिंता मत करो, वो देखते नहीं कि कौन सा डेटा दे रखा है केस वन का या केस टू का, खट से शॉर्टकट लगा देते हैं।
लिख लिया आप लोगों ने ये? अभी मैं क्वेश्चंस करवाऊंगा, सारे क्वेश्चंस करूंगा, चिंता मत करो, सब अपने आप समझ में आ जाएगा जब हम इस पर क्वेश्चंस करेंगे। पहले ये बात समझ में आ जानी चाहिए। ये जो बोर्ड पर लिखा हुआ है वो अच्छी तरह से लिख लो। क्वेश्चन हम केस टू पर भी करेंगे, क्वेश्चन केस वन पर भी करेंगे, क्वेश्चन केस टू पर भी करेंगे, क्वेश्चन केस वन पर भी करेंगे। अब मैं डेटा दे रहा हूं आपको, Ag, AgCl, Cl minus point one M, copper plus two point one M copper, E naught, Ag। थोड़ा डेटा बदल देता हूं मैं ताकि आंसर नेगेटिव में ना आए। Minus point two, E naught, निकालना क्या है? ई सेल। पहले तो चेक करो ये केस टू का क्वेश्चन है या केस वन का। <laughs> बाबादीप कह रहा है कि फोर मंथ्स में ए I R one के वीडियोस यूट्यूब पर आना चालू हो गए हैं। बेटा सही बता रहा हूं, उनका बस चले तो जीरो रैंक मतलब है ना कि two one zero minus one वाले रैंक के भी वीडियो बता दें। तो चलिए ये तो दिख रहा है कि ये केस टू है, ठीक है। चलो पहला एग्जाम्पल है वो मैं कर देता हूं। अभी मैंने समझाते वक्त इसी के लिए सॉल्व किया था, लेकिन इसको अलग और इसको अलग नहीं करेंगे। वो केसेस बनाने के लिए मैंने इसको अलग से समझा दिया था ताकि दिखे आपको कि हाँ वही आंसर आ रहा है। अब हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे? स्टेप वन, स्टेप वन, सेल को बदल दो, सेल को ही बदल दो। यहाँ पर जो मेटल दिख रहा है बस ये मानो कि उसी का ऑक्सीडेशन हो रहा है, वो मेटल ऑक्सीडाइज होकर फर्दर किसी के साथ रिएक्ट नहीं कर रहा। एक्चुअल में तो क्या हो रहा है कि ये Ag plus ion जो बन रहा है वो फर्दर Cl ion के साथ रिएक्ट कर रहा है, लेकिन हमने मान लिया कि इस Ag plus की किसी के साथ कोई रिएक्शन नहीं हो रही है। Copper plus two copper. Step two, इस Ag plus की क्या निकाल लो, कंसंट्रेशन। केएसपी और Cl ion concentration दे रखी है, तो Ksp upon Cl ion concentration, ये वैल्यू कितनी आ गई, टेन की पावर माइनस नाइन। अब क्या करें, अब आप इसी सेल का सेल पोटेंशियल निकालो। तो एनोड पर क्या रिएक्शन लिखूँगा मैं, silver converting into Ag plus plus electron. Cathode पर क्या रिएक्शन होगी, copper plus two plus two electron converting into copper. Since यहां पर दो इलेक्ट्रॉन है, यहां एक है, तो इसको टू से मल्टीप्लाई कर दिया। और अब मैं इस पर क्या लगा रहा हूं, अब मैं इस पर नर्न्स्ट इक्वेशन लगा रहा हूं। तो ई सेल इक्वल्स टू, अब मैंने दोनों को एक साथ करके ही नर्न्स्ट इक्वेशन लगाई। अभी मैं केवल समझाते वक्त केवल ऑक्सीडेशन के लिए अलग से कर रहा था, अब मैंने दोनों को ऐड कर दिया। तो E cell equals to E naught cell, इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल माइनस में, इसका रिडक्शन प्लस में, तो ये नेट कितना हो जाएगा, point two minus point zero six upon two log Ag plus ion concentration का स्क्वायर टेन की power minus eighteen divided by copper plus two ion concentration which is point one, point two minus point zero three ten की पावर माइनस सेवनटीन, टेन की पावर माइनस सेवनटीन। तो यहां पर ये कितना हो गया, माइनस फिफ्टी वन प्लस हो जाएगा, यानी प्लस सेवेंटी वन। हाँ जी बोलिए, क्या डाउट है? पॉइंट एट सिक्स कैसे आ रहा भाई? पॉइंट फोर फोर कैसे आ रहा नीरज? जनता चुप क्यों हो गई, क्या हो गया? पॉइंट सेवन सेवन कैसे आ रहा है अर्चित? रादर देन आलोक चार बार कमेंट लिखने के बजाय इसी को ढंग से पढ़ो।
K S P ten की power minus ten upon point one तो टेन की पावर माइनस नाइन। लो एजी प्लस की कंसंट्रेशन नहीं निकल रही है। हिंदराज कह रहा है सेम आंसर है। कौन सा केएसपी लेना है? एक ही तो केएसपी है बेटा, और कौन सा केएसपी होगा? एक ही तो केएसपी दे रखा है। अर्चित वही आएगा, एक साथ करोगे या अलग-अलग करोगे। अर्चित ई ऑक्सीडेशन अलग से निकालो, ई रिडक्शन अलग से निकालो, तब भी आंसर यही आएगा, वो कभी अलग-अलग नहीं आएगा। बेटा ये माइनस टू है, ये तो प्लस पॉइंट फोर है ना, तो दोनों का एडिशन तो प्लस टू ही आएगा। ये ई नॉट सेल है, ये ई नॉट सेल, दोनों रिएक्शन एक साथ लिख दी मैंने, ऑक्सीडेशन प्लस रिडक्शन। एक और क्वेश्चन देता हूं, चलो। अब दोनों तरफ हम metal metal sparingly soluble salt का एग्जाम में सेल ले रहे हैं। एक और क्वेश्चन दे रहा हूं। PB, PbCl2 Cl minus point one M, Cl minus point one M, AgCl, Ag। ठीक है, इसका ई नॉट पॉइंट फाइव, इसका E naught reduction point eight, KSP of PbCl2 10 की पावर माइनस और Ksp of AgCl, एक छोटा सा चेंज कर रहा हूं, ये जो कंसंट्रेशन है Cl ion की ये बदल रहा हूं, इस तरफ Cl ion की कंसंट्रेशन 0.01 एम कर दी मैंने, ध्यान रखना। फिर से अब इसका ई सेल फाइंड आउट करो, फिर से इसका ई सेल फाइंड आउट करो। अब दोनों तरफ metal metal sparingly soluble salt है, इस हाफ सेल को भी बदलोगे, इस हाफ सेल को भी बदलोगे। इफ इस हाफ सेल में लेड इन्वॉल्व है, इस हाफ, इस हाफ सेल में सिल्वर इन्वॉल्व है, दोनों हाफ सेल को आपको बदलना पड़ेगा। अदनान क्लास में मैं डेटा कोई बहुत ऐसा नहीं रियल डेटा हो, कैलकुलेशन आसान करने के लिए मैं डेटा बदलता रहता हूं, कुछ रियल होते हैं कुछ नहीं भी होते हैं। डेटा क्वेश्चन में गिवन होता है बेटा। समीर अभी राइट डाउन जो करंट चल रहा है उस पर फोकस करो, उसको बहुत अच्छी तरह से करने की कोशिश करो पहले, फिर ये देखो कि कितना एक्स्ट्रा टाइम बचता है बैकलॉग के चक्कर में। ये नहीं कि जो करंट चल रहा है वो खराब कर लें हम। तीन मंथ का बैकलॉग बहुत ज़्यादा होता है, इतना कवर करना बड़ा मुश्किल काम है, बहुत मुश्किल काम है तीन मंथ का बैकलॉग को क्लियर करना। इसीलिए सारा कवर करने की कोशिश मत करो, कुछ सेलेक्टिव कवर करो, बाकी को छोड़ दो। स्वपन का आंसर आया है 1.12, हर्षित का आंसर आया 1.15, शुभम का आंसर आया 1.25, आर्यन का आंसर आया 1.12, 1.33 शुभांकर, अमन का 0.1, गुरप्रीत का 1.45, क्यू डब्ल्यू एस ELECTROCHEMISTRY के लिए आयनिक इक्विलिब्रियम कुछ हद तक चाहिए, बट 80-85% तो नहीं चाहिए, बट न्यूमेरिकल सॉल्व करते वक्त कुछ क्वेश्चंस में उसकी जरूरत पड़ेगी। जैसे यहाँ पर के एस पी क्या होता है ये पता होना चाहिए, बट इससे ज़्यादा कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो आयनिक में आप के एस पी के बारे में बहुत सारी चीज़ें पढ़ते हो वो उसकी यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। तो कुछ हद तक यस कह सकता हूँ कि आयनिक इक्विलिब्रियम आना चाहिए। आयनिक इक्विलिब्रियम अगर पता है तो यहाँ पर और ज़्यादा कंफर्टेबल रहोगे। आंसर बहुत ज़्यादा वेरी कर रहा है, किसी का 1.21, किसी का 1.15, किसी का 1.39, किसी का 1.4। दीपक बेटा बार बार मत लिखा करो, एक बार लिख दिया करो। चलिए स्टेप 1, पीबी, पीबी प्लस टू, मैंने सेल को बदल दिया, एजी प्लस एजी, ये हमारी हो गई स्टेप 1। इसमें किसी को कोई डाउट? लेफ्ट हैंड साइड में लेड इन्वॉल्व था तो लेड को लिख लिया, राइट हैंड साइड में सिल्वर इन्वॉल्व था तो सिल्वर लिख लिया। स्टेप 1 क्लियर, हाँ या ना? चलिए ठीक है। उसके बाद स्टेप 2, लेड आयन की कंसंट्रेशन निकालनी है, तो Pb प्लस टू की कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी? Pb प्लस टू का Ksp upon Cl ion concentration का square, which is ten raise to power minus ten, which is ten raise to power minus ten. Silver ion की कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी? 10 की power minus ten upon point zero one, मतलब 10 की पावर माइनस एट। यहां तक भी सबका सही है क्या? अच्छा, बहुतों की तो लेड आयन की कंसंट्रेशन ही 10 की पावर माइनस इलेवन आ गई, तो बहुतों ने ये सी एल आयन का स्क्वायर नहीं किया है। अब उसके बाद ये स्टेप 1, ये स्टेप 2 और स्टेप 3 मैंने क्या कहा था, इसी सेल का सेल पोटेंशियल निकाल लो। अब अगर इसी सेल का सेल पोटेंशियल निकाला जाए तो यहां पर फिर से रिएक्शन लिखो, लेड का ऑक्सीडेशन हो रहा है, सिल्वर का रिडक्शन हो रहा है, लेकिन इसको 2 टाइम्स करना पड़ेगा क्योंकि यहां 2 इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व है।
अब इस पर क्या लगा दो, Nernst equation, E naught cell, E naught cell क्या होगा, लेड का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, क्योंकि अब यही हमारा सेल है, यही हमारा सेल है, तो इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल 0.5, इसका रिडक्शन पोटेंशियल 0.8, तो सेल पोटेंशियल 1.3, 0.06, कितने इलेक्ट्रॉन, 2। Pb plus two की कंसंट्रेशन, Pb plus two की कंसंट्रेशन 10 की power minus ten divided by Ag plus ion concentration का स्क्वायर 10 की power minus sixteen, one point three minus point zero three, ये 6 ऊपर चला जाएगा, प्लस हो जाएगा, यानी 1.3 माइनस point one eight which is 1.12। किस किस का आया था 1.12 बताइए, किस किस का आंसर मैच कर गया? स्वपन का सही था, बिल्कुल बढ़िया। शुभांकर का कह रहा थोड़ी गड़बड़ हुई, आर्यन का भी सही। अब वो सोचते रहो बेटा वाई सी एल आयन का स्क्वायर और वो सब सोचते रहो। अब हम इस लेवल पर नहीं रह गए कि ये समझाया जाए कि सी एल आयन का स्क्वायर क्यों हो गया, अब उससे बहुत आगे बढ़ गए हम। तो ध्यान रखो बेटा, सेकंड स्टेप बहुत, आप सोचो मिस्टेक जो आप कर रहे हो कितनी छोटी है, और हुआ क्या, मेन पार्ट अब समझ में आ रहा है, लेकिन गलती कहाँ हो रही है, छोटी छोटी चीजों पर। ये होता भी है जब आप कहीं आपका सारा अटेंशन किसी एक जगह पर होता है ना, क्वेश्चन के टफ पार्ट पर, तो जो फिर छोटे-छोटे जो स्टेप्स होती है ना वहां पर हम गड़बड़ कर देते हैं। इसीलिए मैं आपको बताऊं, एग्जाम में कभी-कभी होता है ना बहुत टफ क्वेश्चंस जो आते हैं वो या तो होते ही नहीं है, जो, जो करते हैं उनका सही होता है, या तो जनता अटेम्प्ट ही नहीं करती, या जो अटेम्प्ट करती है उनका सही होता है, क्योंकि सब बहुत कंसंट्रेशन के साथ उस क्वेश्चन को करते हैं। और बहुत बार ऐसा होता है कि एग्जामिनर कहता है यार ये क्वेश्चन तो बड़ा आसान है। जैसे मैं आपको बताऊं, बहुत बार ऐसा कर दो, एक क्वेश्चन में टेम्परेचर केल्विन के बजाय डिग्री सेल्सियस में दे दो, बाकी क्वेश्चन बहुत आसान है, बट आपने क्या किया, टेम्परेचर केल्विन के बजाय डिग्री सेल्सियस में दे दिया।
बहुतों का गलती हो जाता है। एग्जामिनर को भी लगता है ये क्वेश्चन तो बहुत आसान, लेकिन जनता क्या करती है, डिग्री सेल्सियस केल्विन देखती नहीं है, फटाफट कर देती है, क्वेश्चन खत्म। एक और क्वेश्चन दे रहा हूँ, लास्ट क्वेश्चन, जल्दी जल्दी करना अब, last question. E cell find out करना है, ई सेल फाइंड आउट करना है। वंश कह रहा कि आज मैंने आयनिक इक्विलिब्रियम की शीट को वापस से अटेम्प्ट किया और तीन घंटे में कितने क्वेश्चंस किए वंश? होगी बेटा, लेकिन अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं दे रखा हो तो पॉइंट जीरो सिक्स यूज करो, कोई टेंशन नहीं।
All mains and advance S two four to five questions. बढ़िया। अब इस क्वेश्चन का आंसर सही आना चाहिए, इसमें कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। ढंग से देखना क्वेश्चन को। Point five four, one point three two, one point zero two, point seven two, point six six, point six nine, point four five, one point zero two.
बेटा तुम्हें नहीं समझ में आ रहा लेड किस स्टेट में होगा, है? आंसर बहुत ज्यादा वेरी कर रहे हैं भाई। दीपक पहले, पहले भी बोला था बार बार मत लिखा करो, रादर देन क्वेश्चन को चेक करो कि सही किया या गलत किया। समझ में नहीं आती तुम्हें बात। गार्गी 1.02, आंचल 0.96, स्वपन 0.99, अभिराज 0.958, अविरल ने सही पकड़ा है वैसे तो। अच्छा ये बता दो, ये दोनों पर शॉर्टकट लगेगा क्या? क्या दोनों पर शॉर्टकट लगेगा क्या? अगर ऐसा कर रहे हो तो गलत है। एक पर शॉर्टकट लगेगा, एक पर नहीं लगेगा। ये केस टू का क्वेश्चन है, वो केस वन का क्वेश्चन है। हाँ जी बिल्कुल सही ऋतुराज, हाँ सही, केवल लेफ्ट वाले पर शॉर्टकट लगेगा, लेड वाले पर नहीं लगेगा। तो जिसने भी दोनों पर शॉर्टकट लगाया है वो गलत है। दूसरी चीज, ये डेटा कहीं यूज नहीं होने वाला, ये डेटा कहीं यूज नहीं होने वाला है। लेकिन अब यहां पर कुछ पार्ट शॉर्टकट और कुछ एक्चुअल दोनों होगा, मिक्स करना पड़ेगा आप लोगों को। तो इसको तो मैं शॉर्टकट से लिख सकता हूं एजी एजी प्लस, क्योंकि डेटा हमें दे रखा, इसका ई नॉट और इसका के एस पी। लेकिन इस पार्ट को अब ऐसे ही लिखना पड़ेगा, sulphide ion point one M, PbS and PB. इस एजी प्लस आयन की कंसंट्रेशन कितनी हो जाएगी? तो यहां पर क्रोमेट है तो एजी प्लस आयन कंसंट्रेशन का square KSP upon chromate ion concentration 10 की पावर माइनस ट्वेल्व, उसका स्क्वायर रूट तो 10 की पावर माइनस सिक्स, 10 की पावर माइनस सिक्स, ध्यान रखना। और अब यहां पर जो सेल रिएक्शन लिखोगे इसके लिए तो शॉर्टकट वाला यानी Ag converting into Ag plus, but इसकी एक्चुअल रिएक्शन लिखनी पड़ेगी आप लोगों को, इसकी एक्चुअल रिएक्शन लिखनी पड़ेगी। क्या रिएक्शन लिखोगे? राइट हैंड साइड में रिडक्शन हो रहा है। अब यहां थोड़ी प्रॉब्लम आती है, AgCl, imagine करो AgCl converting into Ag, तो यहाँ पर PbS plus two electron converting into Pb plus twice sulphide, sorry plus sulphide ion. यहाँ पर सिंस दो इलेक्ट्रॉन है तो इसको भी टू से मल्टीप्लाई करना होगा। ये रिएक्शन लिखने में थोड़ी मेहनत लगेगी, अभी मैंने तो बहुत फटाफट लिख दी, लेकिन इसको आप रिलेट करो, इमेजिन ऐसे करो, रिडक्शन हो रहा है तो सॉल्यूशन में से लेड आयन जाके डिपॉजिट हो जाएगा, सॉल्यूशन में Pb प्लस टू आयंस कम हो गए तो कुछ और PbS dissolve होगा, कुछ और PbS dissolve होगा। ये ओवरऑल सेल रिएक्शन है, ये प्रोडक्ट, ये रिएक्टेंट। अब मैं इस पर नर्न्स्ट इक्वेशन लगा रहा हूं, अब मैं इस पर नर्न्स्ट इक्वेशन लगा रहा हूं, रिएक्शन ओवरऑल नहीं लिखी मैंने, बस आप इन दोनों को ऐड कर दो तो ई नॉट सेल क्या होगा, इसका ऑक्सीडेशन और इसका रिडक्शन, ये वाला ई नॉट, ये ई नॉट देख लेना, ये केवल लेड का ऑक्सीडेशन या रिडक्शन पोटेंशियल नहीं है, तो इन दोनों का सम point six, point zero six upon two, silver ion concentration का स्क्वायर, सिल्वर आयन कंसंट्रेशन का स्क्वायर टेन की power minus twelve, sulphide ion concentration point one divided by किसी की भी कंसंट्रेशन, ये भी सॉलिड ये भी सॉलिड, खत्म, point six minus point zero three into ten की power minus thirteen plus thirteen, yes point nine nine. स्वपन का आंसर आया था पॉइंट नाइन नाइन, स्वपन का आंसर था पॉइंट नाइन नाइन, बिल्कुल सही, ग्रेट, गुड स्वपन। क्रिश, और किसका आंसर था? क्रिश का भी था क्या? स्वपन का मैंने देखा था। मयंक टू क्लोज से कोई फायदा नहीं होता, कोई मतलब नहीं है। बॉल बाउंड्री लाइन के थोड़ा भी अंदर पड़े तो वो छक्का नहीं कहलाती बेटा। नहीं हर्ष, जैसे मैं कर रहा हूं वैसे ही करो, अलग-अलग कर सकते हो लेकिन एक साथ ही करो, ज्यादा फटाफट होगा। अलग-अलग नहीं करना है, अलग-अलग नहीं करना है, इसी तरह से करो, बार-बार इन क्वेश्चंस को करो, दो एक दो बार और करो, सब बहुत सिंपल सा हो जाएगा, बहुत सिंपल सा हो जाएगा, ध्यान रखना।
अच्छा, यहाँ पर अब मैं एक और चीज बता दूँ, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, जैसे अभी था ना Pb converting into Pb plus two plus two electron और Pb plus two plus sulphide ion converting into PbS। ये ऑक्सीडेशन की रिएक्शन लिख रहा हूँ वैसे तो, ये ऑक्सीडेशन की रिएक्शन हो जाएगी Pb plus sulphide ion converting into PbS plus two electron. हाँ, यहाँ पर ये जो डेटा है लेड का ऑक्सीडेशन का डेटा है Pb Pb plus two, ये वन अपॉन के एस पी, तो यहाँ से आप ये वाला ई नोट निकाल सकते हो, Pb sulphide ion PbS। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस अगेन यहाँ पर बनते हैं। इवन ये कह सकते हो कि यहाँ पर तीन वेरिएबल है, वन टू थ्री, इन तीनों में से कोई भी दो गिवन होंगे, तीसरा आप फाइंड आउट कर सकते हो। इवन ऐसा हो सकता है कि ये डेटा भी दे रखा है, ये डेटा भी दे रखा है और आपसे पूछा जाए केएसपी निकालो, तो सबसे पहले आप ये मत सोचो कि क्या दे रखा है क्या निकालना है, पहले इक्वेशन बनाओ जिससे ये तीनों डेटा रिलेट हो जाए और फिर इन तीनों में से कोई एक जो नहीं दे रखा है वो आप फाइंड आउट कर सकते हो। कुल मिला के आपको इन तीनों की रिएक्शंस को रिलेट करना आना चाहिए। अगर इन तीनों रिएक्शंस को रिलेट कर दिया तो delta G one plus delta G two equals to delta G three, और फिर आप उसको फाइंड आउट कर सकते हो। तो इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे यहाँ पर, कैसे सॉल्व करना है वो ऑलरेडी हम कर चुके हैं। बट क्या होता है, ये डेटा जब दिखता तो समझ में ही नहीं आता कि क्या करें, प्रॉब्लम कहाँ होती है वो बता दूँ। ये क्वेश्चन में ये डेटा दे रखा होता है, इसको देखते रहते हैं कि ये क्या दे रखा है, ये समझ में ही नहीं आता कि ये ई नॉट इस रिएक्शन का ई नॉट है। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है। या क्वेश्चन में पूछा जाता है ये ई नो, ये ई नॉट निकालना है, हमें समझ में ही नहीं आता कि कौन सा ई नॉट निकालना है। तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग ये रिएक्शन लिखना आपको आना चाहिए, और वो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। इसके अलावा मैं यहां पर एक और बात बता दूं आपको, हम्म, एक और इसी कैटेगरी का एक सेल है, कोई नया एग्जांपल नहीं ले रहा हूं, कैलोमल इलेक्ट्रोड। कैलोमल इलेक्ट्रोड, इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। ये कैलोमल इलेक्ट्रोड कुछ स्पेशल है, इवन इसको भी रेफरेंस इलेक्ट्रोड की तरह यूज किया जाता है। जैसे या तो हम हाइड्रोजन को as a reference electrode use करते हैं या कैलोमल को यूज करते हैं। कैलोमल में मरकरी यूज होता है। मरकरी के साथ प्रॉब्लम है कि मरकरी का वायर तो नहीं बनाया जा सकता क्योंकि मरकरी लिक्विड स्टेट में होता है। तो क्या किया जाता है, मरकरी को एक ट्यूब में भर दिया जाता है इस तरह से, this is liquid mercury. इसके ऊपर मरकरी का एक स्पेरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट भर दिया जाता है।
H G two C L two. ये मरकरी का एक स्पेरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट है और कह सकते हो उसके ऊपर Cl ion का सॉल्यूशन, Cl ion का एक्वस सॉल्यूशन, और इसको अब आउटर सर्किट से कनेक्ट करने के लिए एक प्लेटिनम वायर से कनेक्ट कर दिया जाता है, प्लेटिनम वायर से कनेक्ट कर दिया जाता है। अगर मुझे इस सेल को रिप्रेजेंट करना है तो प्लेटिनम, मरकरी लिक्विड, अगर ऑक्सीडेशन हो रहा है तो ऐसे कर देंगे, उसके बाद मरकरी का स्पेरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट और Cl ion. अगर ऑक्सीडेशन हो रहा है तो डबल वर्टिकल लाइन के लेफ्ट में, रिडक्शन हो रहा है तो इसी को राइट में कर दोगे। यहां अब रिएक्शन क्या होती है, तो ये जो ऑक्सीडेशन हो रहा है तो मरकरी का ऑक्सीडेशन होता है, मरकरी मरकरी प्लस वन में जाता है, लेकिन शायद मैंने आपको आयनिक में भी बताया है, ये जो मरकरी होता है होता तो प्लस वन में, लेकिन ये एडजस्ट डायमर की फॉर्म में करता है H G two plus two, और जैसे ही H G two plus two solution में डिसॉल्व होते हैं H G two C L two का प्रेसिपिटेट बन जाता है, H G two C L two का प्रेसिपिटेट बन जाता है। तो ओवरऑल रिएक्शन यहां पर क्या हो जाएगी, इन दोनों को twice H G liquid plus twice C L minus converting into H G two C L two plus two electron. अगर कहीं पर भी ये वर्ड लिखा हुआ कैलोमल इलेक्ट्रोड तो आपको ये रिएक्शन पता होनी चाहिए। कैलोमल इलेक्ट्रोड अगर है तो आपको ये रिएक्शन लिखना आना चाहिए कि कैलोमल की रिएक्शन क्या होती है, कैलोमल में किसका ऑक्सीडेशन होता है, किसका रिडक्शन होता है। और यहां पर मैंने आपको एक चीज बताई थी शायद, के एस पी इक्वल्स टू जो होता है वो H G two plus two into C L ion का स्क्वायर। तो ठीक है, कहीं कहीं ये सेल दिख सकता है आपको, calomel electrode this is known as, और क्यों ये फेमस है क्योंकि इसे भी एज ए रेफरेंस इलेक्ट्रोड हम यूज करते हैं, तो इस पर भी क्वेश्चंस बनते हैं। अर्चित तुम्हारा डाउट समझ में नहीं आया? हाँ वैसे कर सकते हो अर्चित। अर्चित का कहना है कि सर इस क्वेश्चन में हम ऐसे करें कि ये केएसपी दे रखा था, ये ई नॉट दे रखा था, तो इससे पहले ये ई नॉट निकाल लें और फिर जब ये ई नॉट निकाल लें तो शॉर्टकट लगाया जा सकता है, फिर लगाया जा सकता है बेटा। लेकिन वो वही वाली बात हो गई, आप सोचो कितना लेंदी कर रहे हो, एक ही स्टेप में जो क्वेश्चन हो रहा था उसको फिर तुमने लेंदी किया।
ये वन अपॉन के एस पी ही लिखा हुआ है यहां पर। चलिए तो आज के लिए यहीं तक करते हैं। आज का होमवर्क, ओ वन में कहां तक कर लिया था भाई हमने? ओ वन में कहां तक कर लिया था? ज्यादा नहीं दिए मैंने, बट ये मोस्टली स्पेरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट पर ही है, तो एस वन ओ वन के ही दे रहा हूं मैं मेनली आपको। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye.